प्रेट्स पिछले वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि आपके इस प्रकार से ओडिनरी हनिकोम बना सकते हैं तो आज मैं आपको दिखाऊंगा कि किस प्रकार से आप ब्राइटन हनिकोम बना सकते हैं तो देखते जाईए, ब्राइटन हनिकोम बनाने के लिए कुछ रूल से, आप ब्राइटन हनिकोम का रिपीट चार के मल्टिपल में ही ले सकते हैं, जैसे कि चार, आठ, सोला, बारा, बीस, चोबीस उस प्रकार से ही ले सकते हैं, तो मैंने अभी यहाँ पे सोला भाई, सोला क रिपीटेशन का बोक्स लिया है, तो देखिए अभी आप, मैंने यहाँ पे सोला का बोक्स लिया है, तो सबसे पहले आपको ब्राइटन हनिकोम बनाने के लिए सेम, जो पहले हनिकोम बनाते थे, उसी की तरह, एक डाइगोनल लाइन खीच लेनी है, इस प्रकार से, दूसर एक चोड़के यहां से, और एक चोड़के यहां से, अब इसमें नया क्या है, एक आपको सेम, इसी प्रकार की लाइन, दूसरी यहां से भी खीच नहीं है, इसके एक प्रेलग, इस प्रकार से कुछ, अब देखिए, अभी आपने रिपीटेशन, कितने नंबर का लिया था, 16 का, तो इसमें ज्यादा से ज्यादा फ्लोट, फ्लोट यानि कि कितना आप अप रख सकते हैं, वार्प यान को, उसको बोलते हैं फ्लोट नमर, तो यहां पर कितने रखें, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, उस प्रकार से उसको बोलेंगे फ्लोटिंग, अगर मेरे यहा फ्लोटिंग हो गया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, तो इसमें भी राइटन हनिकों में आपको फ्लोटिंग कितने लेना है, वो आपको मेरे डिसाइड करना है, तो आप फ्लोटिंग, किस प्रकार से और कितना लेंगे, वो आपके रिपीट साइज प उस प्रकार से लेना है, 16 का रिपीट है, तो 16 डिवैड बै टू, यानिकी 8 और 8 माइनस 1, हर सभी रिपीट में इसी प्रकार से होगा, अगर 12 का रिपीटेशन आपका है, तो 12 डिवैड बै टू, यानिकी 6, पर 6 माइनस 1, यानिकी 5, तो उस प्रकार से उतना ही लेके दिखाता हूँ कि अभी 16 divided by 2 यानि की 8 minus 1 यानि की 7 तो 7 का floating हमारा होना चाहिए तो चलो मैं floating करके दिखाता हूँ तो आपको floating किस प्रकार से लेना है देखो यह अगर आपकी एक line हो गई है तो मुझे 7 का floating लेना है तो 7 का floating कहां से हो सकता है देखिए यहां से 1,2,3,4,5,6 तो यह 6 नहीं हो पाएगा इस line को आपको घिंती कर लेना है तो यहां से देखिए 1,2,3,4,5,6 और 7 maximum floating 7 का यहीं से ही आ सकता है उसके अलवा कहीं से भी नहीं आ सकता अब क्या आपको करना है यहां से cross में लेते जाना है इस प्रकार से यहां पर connect हो गया बागी का बीच का परदे नसी same to same यहां से भी करना है वेसा इस प्रकार से यहां पर बन गया same to same इसी प्रकार से इस side भी 7 का floating जहां पर आता है वहां रुकना है आपको तो देखिए यहां पर 1,2,3,4,5,6 और 7 7 का floating यहां पर आ रहा है same इसी प्रकार से यहां पर भी आ सकता है 1,2,3,4,5,6 और 7 तो मैं अगर मैंने यहां से चालू किया है तो मैं यहां पर नहीं लूँगा इसके नीचे से लूँगा यहां से 2,3,4,5,6,7 क्यूंकि मुझे इस line को साथ में रखके floating लेना है मुझे इस line के साथ आपको floating नहीं लेना है मुझे इस line के साथ आपको floating नहीं लेना है मुझे मैंने सारा का सारा फील अप कर दिया इधर इस साइड से ओके कंप्लीट अभी मेरा ये दो साइड कंप्लीट हो गया अभी मुझे नीचे चालू करना है तो मैं नीचे से क्या करूगा मेरा अगर ये लाइन है तो मुझे इस लाइन को साथ में रखके साथ का फ्लोटिंग लेन यह हो गया सेम इस साइट से मुझे करना है एक दो तीन चार पांच छे पर साथ फिर यहां से क्रोस से मुझे लेते जाना यह मेरा यहां पर कंप्लीट हो गया अब क्या होगा इस लाइन की बारी आएगी इस लाइन को ध्यान में रखते हुए हम जो ओडिनरी वनिगों में करत के लेना है तो यहां पर क्या गुरूगा एक को छोड़के यहां से एक दो तीन चार और पांच और यहां पर इन दोनों के बीच में एक का गेपिंग रखना है और सेम यहां से इस प्रकार से हो गया यहां से एक को छोड़के एक दो तीन चार पांच पर यहां पर एक पर हैं तो अगर इसके बहुत साधा रिपीट हो जाए तो वो मुझे किस प्रकार से दिखेगा देखे किस प्रकार से मेरा प्रैटन अनिकोन दिखेगा एक यहां से वार्प का अप लिए हुआ है यहां का सारा आप है यहाँ पर वार्प का सारा आप है यहाँ पर वेफ्ट का सारा आप है यानि कि एक अनिकुम आप बना होगे तो उसमें चार इस प्रकार से छोटे छोटे बोक्स जीसा बन जाएगा लेकिन उसमें दो वार्प के अप होगे और दो वेफ्ट के होगे यह जो वाइट कलर जैसा दिखा रहा है वो वेफ्ट अब दिखा रहा है जो ब्लेक कलर दिखा रहा है वो वार्प अब दिखा रहा है यहां पर वार्प के कोई कलर क का effect आएगा इधर कोई black के color का effect आएगा अगर आपको इसको colorful में देखना है तो मैं आपको दिखा सकता हूँ कि अगर मैंने यहां से color select कर लिया वादप का color मैंने red रख लिया और left का color मैंने blue रख लिया तो कुछ इस प्रकार से आपका repetition दिखेगा कपड़े के अंदर देखें यह हो गए आपका brighton honeycomb का repeat यह पूरा का पूरा आपको इसमें कुछ भी गलती किये भी ना करना है साथ का repetition लेना है अगर 12 का box रहा तो 12 divided by 2 यानि कि 6 6-1 यानि कि 5 का repeat लेना है और सेम उसी प्रकार से यहां पे भी जान रखते जाना है कि कहीं पे आप गलती ना कर दे धन्यवाद आपने मेरा वीडियो देखा अच्छा लगा हो तो like करिए मेरी चैनल को subscribe करिए और आपको अगर इसी प्रकार की वीडियो चाहिए तो मेरे comment box में जाके कोई भी वीव के बारे में comment करे तो मैं आपके लिए नए वीव लाता रहूँगा ठेंक यू देखने के लिए